नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। UP police constable एग्जाम के लिए हिंदी का mock test हम लोग देखेंगे, जिसमें हम लोग टॉप हंड्रेड क्वेश्चन देखने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, हिंदी की मूल उत्पत्ति जो है वो किससे हुई है? तो देखिए ऑप्शन डी शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है हिंदी की मूल उत्पत्ति। भारत की प्रथम देश भाषा जो है वो कौन सी है? ऑप्शन ए पाली। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा का अपभ्रंश है? Option D Pali. भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? ऑप्शन बी व्याकरण से होता है। हिंदी में स्वतंत्र रूप में बोले जाने वाले अक्षर क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए स्वर कहलाते हैं। हिंदी भाषा में वे ध्वनियाँ कौन सी हैं जो दूसरी ध्वनियों की सहायता से बोली या लिखी जाती हैं? ऑप्शन बी वो कहलाती हैं व्यंजन। का, खा, गा, फा में में से कौन सा उर्दू से लिया गया है? ऑप्शन डी खा। जिन शब्दों में अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? उनको कहा जाता है ऑप्शन डी अकारांत कहा जाता है। निर्देश है प्रश्न संख्या नौ से तेरह के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में चार वैकल्पिक वर्तनी दी गई हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। जैसे कि नौवां क्वेश्चन है, नौवें क्वेश्चन में सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? अनुच्छेद को ऑप्शन सी की तरह लिखते हैं, ना कि option A, option B, option D की तरह। दसवां क्वेश्चन है, दसवें क्वेश्चन में पूंजीवाद को ऑप्शन बी की तरह लिखते हैं, ना कि option A, option C, option D की तरह। अब ग्यारह है, ग्यारहवें में अंतर्निहित को ऑप्शन सी की तरह लिखा जाता है, ना कि ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी की तरह। बारहवें क्वेश्चन में परीक्षा को ऑप्शन डी की तरह लिखा जाता है, ना कि option A, option B, option C की तरह। तेरहवें क्वेश्चन में देखिए षड्यंत्र को ऑप्शन ए की तरह लिखते हैं, ना कि option B, option C, option D की तरह। निर्देश है प्रश्न संख्या चौदह से सत्रह के लिए निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्दों में प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। कवि स्वर में कौन सी संधि है?
ऑप्शन ए दीर्घ संधि हो जाएगी। अगला है संसार। संसार में संधि कौन सी है? चार ऑप्शन है, इसमें से हो जाएगा ऑप्शन सी व्यंजन संधि। तन्मय, तन्मय में कौन सी संधि हो जाएगी? चार ऑप्शन में, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए तन्मय में व्यंजन संधि हो जाएगी। अगला है इत्यादि। इत्यादि में कौन सी संधि है? ऑप्शन ए यण संधि। निर्देश है प्रश्न संख्या अठारह से चौबीस के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में सही संधि विच्छेद का चयन करें। पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन बी पुनर्धनम धन जन्म। नेक्स्ट है पितृ ऋण में, पितृ ऋण का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा? ऑप्शन सी पित्तधन ऋण। इत्यादि का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इति धन आदि। युधिष्ठिर का संधि विच्छेद बताओ, तो देखिए इसका हो जाएगा युधि धन स्थिर। जगदीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? जगदीश का हो जाएगा ऑप्शन ए जगत धन ईस। कनकटा, कनकटा जो होता है इसका संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी कान धन कटा। रामायण का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा? ऑप्शन सी राम धन अयन। निर्देश है प्रश्न संख्या 25 से 28 के लिए निम्नलिखित प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त समास छांटिए। दशानन में कौन सा समास होगा? ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास हो जाएगा। रोग पीड़ित, रोग से पीड़ित, इसमें कौन सा समास हो जाएगा? ऑप्शन डी तत्पुरुष समास। प्रतिमान का विलोम, प्रतिमान का में कौन सा समास हो जाएगा? प्रतिमान में तो अव्ययी भाव समास हो जाएगा। वीर पुरुष, इसमें कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब है निर्देश है क्वेश्चन संख्या उनतीस से तैंतीस के लिए नीचे लिखे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करें। उनतीस क्वेश्चन है उनतीसवां, इसमें आपका तत्सम मतलब संस्कृत का शब्द कौन सा है? ऑप्शन बी चंद्रमा। ओके, तीसवा क्वेश्चन है, इसमें आपका तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? विवाह। ओके, इकतीस में आपका तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? ओज। बत्तीस में आपका तत्सम शब्द छांटना है बत्तीसवें क्वेश्चन में, तो इसमें हो जाएगा निर्मम। तैंतीस में आपका कौन सा होगा? सुमन।
अब निर्देश है क्वेश्चन संख्या चौंतीस से अड़तीस के लिए नीचे लिखे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन करें। तो चौंतीस में आपका तद्भव शब्द कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए कान, बाकी के तीन आपके कट जाएंगे। पैंतीस में आपको बताना है कौन सा है तद्भव शब्द, पीड़ा, बाकी के तीन आपके कट जाएंगे। और छत्तीस में तद्भव शब्द कौन सा है? ऑप्शन सी अंधेरा। सैंतीस में बताना है तद्भव शब्द, तो ऑप्शन बी बेत। अड़तीस में आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी तमंचा। अगला है परंपरा से एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होने वाले शब्द जो हैं वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए योग ऋण कहलाते हैं। निर्देश है प्रश्न संख्या चालीस से चौवालीस के लिए निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल मतलब असंगत शब्द चिन्हित कीजिए। मतलब आपके चार ऑप्शन तो आपके चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन जो होंगे वो आपके समान हो जाएंगे और एक जो बचेगा वो असंगत होगा, बेमेल होगा। तो चालीस में आपका बेमेल कौन सा है? आधी। बाकी जैसे कि शारीरिक, दैहिक, मानसिक, इन तीनों का मतलब आपका एक ही हो जाएगा। इकतालीस में बेमेल हो जाएगा घर, प्रियजन, परिवार, बच्चे, ये तीनों आपके एक ही चीज़ में आ जाएंगे। और बयालीस में बेमेल हो जाएगा मस्तक, सिर, शीश और शीर्ष, ये तीनों मतलब एक ही होते हैं। तैतालीस में आपका बेमेल कौन सा होगा? नेत्र, बाकी के तीन आपके गलत हो जाएंगे। चौवालीस में बेमेल खेद हो जाएगा। बाकी जैसे समस्या, जटिलता, कठिनाई, इन तीनों का मतलब एक ही होता है। निर्देश है प्रश्न संख्या पैंतालीस से उनचास के लिए निम्नलिखित शब्दों के उपयुक्त पर्यायवाची छांटिए। <clears throat> जैसे कि स्वर्ग का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? घ हो जाएगा। कुबेर का पर्यायवाची शब्द धनाधिप। रात्रि का विभावरी। भागीरथी का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? गंगा। विद्युत का क्या होगा? विद्युत का हो जाएगा ऑप्शन बी दामिनी। निर्देश है प्रश्न संख्या पचास से छप्पन के लिए निम्नलिखित शब्दों के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विलोम शब्द छांटिए। सामंजस्य का विलोम शब्द क्या होगा? विवाद। ओजस्वी का क्या हो जाएगा? निस्तेज।
पराक्रम का विलोम शब्द क्या होगा? भीरुता। हर्ष का विलोम शब्द हो जाएगा विषाद। क्रोध का विलोम शब्द क्या होगा? कृपा। उत्तेजित का विलोम शब्द क्या होगा? शांत। रंग का विलोम शब्द धनवान। निर्देश है प्रश्न संख्या सत्तावन से तिरसठ के लिए निम्नलिखित वाक्यों के लिए दिए गए विकल्पों में से उचित पद छांटना है। वह बालक जिसे गोद लिया गया हो वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन ए दत्तक। जिसको प्रसन्न करना कठिन हो उसको क्या कहेंगे? दुराराध्य। पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, इसका मतलब होगा प्रायश्चित। जिसका इलाज ना हो सके असाध्य। जो धन को व्यर्थ व्यय करता हो वो क्या कहलाता है? अपव्ययी। जो काम ना करना चाहे तो अकर्मण्य। जिसे ना देख सके, ना सुन सके और ना छू सके वो क्या कहलाता है? अगोचर। निर्देश है चौंसठ के से उनहत्तर के लिए निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उसके प्रकार को चिन्हित करें। जैसे क्वेश्चन है, मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है, ये कौन सा वाक्य है? ऑप्शन सी संयुक्त वाक्य हो जाएगा। जिधर धुआं दिखाई दिया सब लोग उधर ही दौड़ पड़े, यह आपका कौन सा वाक्य हो जाएगा? ऑप्शन सी मिश्र वाक्य हो जाएगा। मैंने कहा कुछ और, उसने सुना कुछ और, यह आपका किस टाइप का वाक्य है? मिश्र वाक्य। व्यवहार में वह बिल्कुल वैसा ही है जैसे उसके पिताजी, यह आपका किस टाइप का वाक्य है? मिश्र वाक्य। सत्संग करो सदाचारी बनो, तो ये वाक्य हो जाएगा विधिवाचक। प्रथम आने की कौन कहे, उससे परीक्षा पास भी नहीं की जाती, यह आपका संयुक्त वाच्य हो जाएगा। निर्देश से प्रश्न संख्या सत्तर से चौहत्तर के लिए निम्नलिखित प्रत्येक वर्ग में दिए गए चार चार विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। जैसे सत्तरवां क्वेश्चन है, इसमें आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा वह दंड देने योग्य है, भैया गलत, तो आप ऑप्शन भी हो जाएगा वह दंड के योग्य है, ये वाला आपका सही हो जाएगा, बाकी के तीन ऑप्शन आपके कट जाएंगे। इकहत्तर में आपका शुद्ध वाक्य, एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। भारत में अनेकों जातियां, ये गलत, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, भारत में अनेक जातियां हैं, बाकी के दो आपके कट जाएंगे।
बहत्तर में आपका कौन सा शुद्ध वाक्य होगा? ऑप्शन सी, बच्चे को फल काट कर खिलाओ, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। बाकी के तीन आपके कट हो जाएंगे। तिहत्तर में आपका कौन सा होगा? उसे अनुत्तीर्ण होने की आशा, ये भी गलत। उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है, ये वाला आपका सही हो जाएगा। बाकी के दो जो बचे हैं वो कट जाएंगे। ओके, चौहत्तर में आपका कल पाठ पढ़कर आइए, ये गलत। पाठ पढ़कर कल आए, ये वाला आपका सही हो जाएगा। बाकी के दो बचे ये गलत हो जाएंगे। निर्देश है पचहत्तर से पचासी के लिए निम्नलिखित मुहावरों लोकोक्तियों के लिए उचित विकल्प चुनें। अंगूठा दिखाना, इसका मतलब होता है देने से इनकार करना। अंधे के हाथ बटेर लगना, इसका मतलब होता है भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। आंख लगना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? नींद आना। औंधी खोपड़ी तो मूर्ख होना। कान का कच्चा, इसका मतलब क्या होता है? शीघ्र विश्वास कर लेने वाला। घाट घाट का पानी पीना, इसका मतलब होगा अनुभवी होना। आबाइल मुझे मार, इसका मतलब हो जाएगा ऑप्शन है जानबूझकर मुसीबत में पड़ जाना। ढाक के वही तीन पात होना, इसका मतलब होगा सदा एक सा। निन्यानवे के फेर में पड़ना, इसका मतलब हो जाएगा ऑप्शन ए धन कमाने में लगा रहना। हथेली पर सरसों नहीं जमती, इसका मतलब होगा ऑप्शन बी काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तब काम नहीं हो सकता। हींग लगे ना फिटकरी रंग भी चोखा होए, इसका क्या होगा? ऑप्शन ए बिना मेहनत फल पाना। अगला, निम्नलिखित में से किसे रसराज कहा जाता है? ऑप्शन ए श्रृंगार रस को। निर्देश है प्रश्न संख्या सत्तासी से अट्ठासी के लिए निम्नलिखित प्रत्येक गद्यांश को समझकर सही छंद का चयन कीजिए। जो जग हित पर प्राण निछावर है कर पाता, जिसका तन है किसी लोक हित में लग जाता, इसमें आपका कौन सा छंद हो जाएगा? ऑप्शन बी रोला छंद। अगला है श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार बरनउँ रघुबर बिमल जस जोदायक फलचार, इसमें आपका कौन सा छंद हो जाएगा? ऑप्शन ए दोहा छंद। निर्देश है प्रश्न संख्या नवासी से इक्यानवे के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त अलंकार के भेद का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही तरा घट ऊषा नागरी, इसमें आपका कौन सा अलंकार है?
रूपक अलंकार। फूले कास सकल मही छाई, जनु वर्षा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, इसमें अलंकार हो जाएगा उत्प्रेक्षा। या मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरोगी, इसमें अलंकार कौन सा होगा? यमक। निर्देश है बानवे से सौ के लिए। निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई रचना के रचयिता का नाम का चयन कीजिए और दिए गए विकल्पों में से करना है। गबन किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद्र। कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर। चित्रलेखा, तो ऑप्शन बी भगवती चरण वर्मा की रचना। यामा किसकी रचना है? ऑप्शन बी महादेवी वर्मा की। गीतांजलि के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। अगला है काव्य क्षेत्र में प्रबंध शिरोमणि की उपाधि किसे दी गई है? मैथिली शरण गुप्त को। बच्चन जी ने प्रथम बार जीवन और मानवीयता के प्रति अपने प्राण भावों की वाणी किस कृति में दी? प्रणय पत्रिका। नीचे दिए गए अवतरण के रचयिता का नाम का चयन कीजिए। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, तो ऑप्शन सी तुलसीदास। कोकिल विद्यापति की पदावली कौन सी भाषा में रचित है? मैथिली। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।